Hello and welcome to Manya Education. आज के इस सेशन में, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे मध्यप्रदेश के राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में और वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में, यानी national parks and wildlife sanctuaries of Madhya Pradesh. तो इससे पहले कि हम लोग ये वीडियो शुरू करें, सबसे पहले तो मैं उन सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं जो हमारे वीडियोस को देखते हैं और हमारे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब किया है। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करना मत भूलिएगा। हमारे फेसबुक पेज का यूआरएल है Facebook dot com slash Manya education और हमारे स्टडी मटेरियल की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए हमारी वेबसाइट मान्या डैश एजुकेशन पर डाकर जाकर वहाँ पे आप मेनू से डाउनलोड्स पे क्लिक करके हमारे स्टडी मटेरियल की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए अब हम लोग देखते हैं मध्यप्रदेश के नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के बारे में। सबसे पहले तो हम थोड़े से उन जानवरों के चित्र देख लें जो मध्यप्रदेश में ज़्यादा हैं। तो इन जानवरों के चित्र देखने से हो सकता है कि जब इनके नाम आएंगे तो आपको थोड़ा सा विजुअलाइज हो जाएगा कि किन जानवरों की बातें हो रही हैं। सबसे पहले तो सफ़ेद शेर मध्यप्रदेश में रीवा में पाए जाते हैं और कई नेशनल पार्क्स में हैं भी। तो ये सफ़ेद शेर की फ़ोटो है। तेंदुआ ये होता है शेर की जो कैट फैमिली है उसी का एक सदस्य है। ये पेड़ों पे चढ़ जाता है और ये तेंदुए की फ़ोटो है। बारहसिंघा जो कि मध्यप्रदेश का राष्ट्रीय पशु भी है, इसे स्वैम्प डियर कहते हैं इंग्लिश में। ये कुछ इस तरह से दिखता है। इसकी सींग देख लीजिए, सींग के कारण ही इसका नाम बारहसिंघा पड़ा है। चिंकारा जिसे रवाइन डियर कहते हैं, इसका ये काफ़ी खूबसूरत होता है देखने में। इसका शिकार भी बहुत होता था पहले। वो कुछ इस तरह से देखता है। इसकी सींग और इसके कान मिलकर कुछ एक बहुत ही खूबसूरत दृश्य बनाते हैं। सांभर थोड़ा सा मोटा होता है ये, और ये हिरन प्रजाति का ही है जो मध्यप्रदेश में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ये चीतल है, आप इसको देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत हिरन होता है और मध्यप्रदेश में बहुतायत में पाया जाता है। ये नील गाय है जिसे इंग्लिश में ब्लू बुल या ब्लू काउ कहते हैं। ये कुछ इस तरह से दिखती हैं, गाय से थोड़े से पतला दुबला और छोटा शरीर होता है इनका। मध्यप्रदेश में बहुतायत में नील गाय मिलती हैं। ये इंडियन बेसॉन यानी गौर है, ये थोड़ी मोटे शरीर का होता है और काफ़ी ताकतवर जानवर जानवर माना जाता है। ये बीफ फैमिली का ही है और ये एक मोटा भैंसा जैसा दिखता है।
ये घड़ियाल है, घड़ियाल का इसका जो मुंह है वो जरा देख लीजिएगा, इसका मुंह और पूंछ, यही इसको मगरमच्छ से डिफ्रेंशिएट करते हैं, अलग करते हैं। ये घड़ियाल है और ये मगरमच्छ है, दोनों में डिफरेंस देख लीजिएगा। ये घड़ियाल थोड़ा छोटा होता है, इसका पूंछ और मुंह जो काफ़ी डिफरेंट होता है, इवन इसके पैर भी डिफरेंट होते हैं। और ये मगरमच्छ है, काफ़ी शक्तिशाली जानवर माना जाता है मगरमच्छ। ये सोन चिड़िया है जो मध्य प्रदेश का के कई घाटी गांव, करेरा, ऐसे कुछ सेंचुरीज में इसका संरक्षण किया जाता है। बहुत ही खूबसूरत चिड़िया होती है और इसकी आवाज़ भी बहुत मीठी होती है। तो अब हम लोग जानते हैं कि राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य में डिफरेंस क्या होता है। सबसे पहले तो यही जानना आवश्यक है, क्योंकि आगे हम लोग बढ़ें तो हम लोग जानें कि राष्ट्रीय उद्यान किसको बोला जा रहा है और अभ्यारण्य किसको कहा जा रहा है, दोनों में डिफरेंस क्या है। तो राष्ट्रीय उद्यान तथा अभ्यारण्य में अंतर यह होता है कि राष्ट्रीय उद्यान में मानवीय गतिविधियां तथा मानव को रहने की पूरी तरह से मनाही होती है, जबकि अभ्यारण्य में कुछ सीमा तक इसकी अनुमति होती है। मध्य प्रदेश में कुल 11 राष्ट्रीय उद्यान हैं और 31 वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, जिसमें प्रस्तावित को भी शामिल कर लिया गया है। तो जो वन्य जीव अभ्यारण्य प्रस्तावित हैं वो भी इस 31 में शामिल हैं। आगे चल के हम लोग ये भी देखेंगे कि कौन-कौन से वन्य जीव अभ्यारण्य प्रस्तावित हैं और कौन-कौन से अभी शुरू हो चुके हैं या अस्तित्व में हैं। सबसे पहले हम लोग अपने सबसे बड़े राष्ट्रीय उद्यान की ओर बढ़ें, जो है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। यह मंडला में स्थित है। इसका क्षेत्रफल 940 वर्ग किलोमीटर है। तो काफ़ी बड़े क्षेत्र में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान फैला हुआ है और यह प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत भी आता है। वर्तमान में यह मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। ये जरूर याद रखिएगा कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का वर्तमान में सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। 1935 में कान्हा राष्ट्रीय उद्यान को भारत में के प्रथम वन अभयारण्य की मान्यता दी गई थी 1935 में। 1955 में वन्य प्राणियों पर संरक्षण हेतु पहली बार कान्हा में एक वर्कशॉप का आयोजन किया गया था और उसी वर्ष कान्हा किसली को सन 1955 में राष्ट्रीय उद्यान के रूप में गठित किया गया। तो 1935 में यह अभयारण्य बना, 1955 में राष्ट्रीय उद्यान बन गया। कैप्टन जेम्स फोर्सिथ ने अपनी book the Highlands of Central India, बहुत ही फेमस बुक थी उनकी, उसमें हलो घाटी का वर्णन किया है। और ए डनबर ब्रैंडर, इन्होंने अपनी बुक लिखी थी wild animals in central India, इन्होंने बंजर घाटी का वर्णन किया है। और ये हालो घाटी और बंजर घाटी दोनों ही कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में हैं। तो वर्तमान में हालो घाटी तथा बंजर घाटी दोनों कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में हैं।
1974 में कान्हा को प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया और ब्रेडरी जाति का बारहसिंघा केवल कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में ही मिलता है। तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल 940 वर्ग किलोमीटर है। यह मंडला में है। 1935 में अभ्यारण्य बना, 1955 में राष्ट्रीय उद्यान बना, 1974 में प्रोजेक्ट टाइगर बना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ब्रेडरी जाति का बारहसिंघा जो होता है वो केवल कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में ही मिलता है। यहाँ पर एक चीज और याद रखिएगा कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1973 में हुई थी। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया में स्थित है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया में है। इसका क्षेत्रफल 448 वर्ग किलोमीटर है। 448 वर्ग किलोमीटर। इसे 1968 में स्थापित किया गया था। 1968 में स्थापित किया गया था। इसे उन्नीस सौ तिरानवे से प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाघ इसी राष्ट्रीय उद्यान में मिलते हैं। यहाँ पर बाघों का घनत्व बहुत ज्यादा है बांधवगढ़ में। यहाँ प्रति 8 वर्ग किलोमीटर पर एक बाघ पाया जाता है, तो घनत्व काफी ज्यादा है। प्रति 8 किलोमीटर पर बाघ यहाँ पर मिलते हैं। यह राष्ट्रीय उद्यान 32 पहाड़ियों से गिरा, घिरा है। पहाड़ी पर भूतपूर्व रीवा राज्य का किला स्थित है, जिससे इसे बांधवगढ़ नाम से जाना जाता है। तो भूतपूर्व रीवा राज्य का किला जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसका नाम, उस किले का नाम है बांधवगढ़, और इसीलिए इस राष्ट्रीय उद्यान को कहा जाता है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। तो ये उमरिया में स्थित है। क्षेत्रफल 448 वर्ग किलोमीटर है। उन्नीस सौ तिरानवे में प्रोजेक्ट टाइगर बना था, 1968 में स्थापित हुआ था और यहाँ प्रति 8 वर्ग किलोमीटर पर एक बाघ पाया जाता है। और चूंकि इस राष्ट्रीय उद्यान में बांधवगढ़ नाम का किला है, इसलिए इसे बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान यह सिवनी छिंदवाड़ा के क्षेत्र में है। यह सिवनी छिंदवाड़ा में, छिंदवाड़ा में स्थित है। इसका क्षेत्रफल दो सौ बानवे दशमलव आठ पाँच सात वर्ग किलोमीटर है। इसकी स्थापना 1977 में अभ्यारण्य के रूप में स्थित की गई थी, लेकिन उन्नीस सौ तिरासी में इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और इसे बानवे तिरानवे में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल कर लिया गया। तो ये सिवनी छिंदवाड़ा में स्थित है। क्षेत्रफल है दो, करीब दो सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर। स्थापना इसकी 1977 में हुई थी, जब यह वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था, यानी अभ्यारण्य था, और उन्नीस सौ तिरासी में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो कि पन्ना और छतरपुर जिले में है, यह पन्ना छतरपुर जिले में स्थित है। इसे 1981 में स्थापित किया गया था, 1981 में स्थापित किया गया था। इसका क्षेत्रफल पाँच सौ बयालीस पॉइंट छः छः शून्य यानी करीब पाँच सौ तिरालीस वर्ग किलोमीटर है। इसे उन्नीस सौ चौरानवे में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। यहाँ पर रेप्टाइल पार्क भी है जिसमें रेंगने वाले जीव पाए जाते हैं। ये जरूर याद रखिएगा कि रेप्टाइल पार्क जो है वो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में है जिसमें रेंगने वाले जीव पाए जाते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखने के लिए। जैसे कान्हा में ब्रेडरी जाति का बारहसिंघा पाया जाता है, वैसे ही ये याद भी रखना जरूरी है कि पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में रेप्टाइल पार्क है जिसमें रेंगने वाले जीव होते हैं। माधव राष्ट्रीय उद्यान बहुत ही इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश का। यह शिवपुरी में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी, उन्नीस सौ अंठावन में। इसका क्षेत्रफल तीन सौ पचहत्तर पॉइंट दो तीन शून्य वर्ग किलोमीटर है। तीन सौ पचहत्तर पॉइंट दो तीन शून्य वर्ग किलोमीटर है। इसमें पाए जाने वाले वन्य जीव हैं तेंदुआ, सांभर, चीतल आदि। तो तेंदुआ, सांभर, चीतल सबकी फोटो हमने पहले देख ली है। इस राष्ट्रीय उद्यान में जॉर्ज कैसल है। जॉर्ज कैसल एक बंगला है, एक आ, किला, किला तो नहीं बोल सकते उसको, बंगला ही बोल सकते हैं, जिसे उन्नीस सौ ग्यारह में सिंधिया महाराज माधोराव सिंधिया ने किंग जॉर्ज के लिए बनवाया था। तो किंग जॉर्ज के ठहरने के लिए यहाँ पर एक बंगला बनवाया गया जिसे जॉर्ज कैसल कहते हैं और यह इसी राष्ट्रीय उद्यान में है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में स्थित है, काफी फेमस उद्यान है। यह भोपाल में स्थित है। इसे 1979 में स्थापित किया गया था तथा उन्नीस सौ तिरासी में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। उन्नीस सौ तिरासी में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिला। 1979 में इसे स्थापित किया गया था। इसका क्षेत्रफल 4.452 किलोमीटर है, वर्ग किलोमीटर। काफी छोटा है फिर दूसरों के हिसाब से, दूसरे राष्ट्रीय उद्यानों के हिसाब से देखा जाए तो मात्र चार दशमलव चार पाँच दो वर्ग किलोमीटर है। यहाँ मांसाहारी जानवरों को बंद क्षेत्र में रखा जाता है और शाकाहारी जानवरों को खुले क्षेत्र में रखा जाता है। तो यहाँ पर जो सफारी करने जाते हैं वो ये यहाँ पर देख सकते हैं कि जो खतरनाक जानवर हैं जिनसे इंसानों को खतरा हो सकता है उनको एक बंद क्षेत्र में रखा जाता है और जो शाकाहारी जानवर होते हैं उन्हें खुले में घूमते हुए देखा जा सकता है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान होशंगाबाद में है। यह राष्ट्रीय उद्यान होशंगाबाद में स्थित है। इसका क्षेत्रफल पाँच सौ अट्ठाईस दशमलव सात दो नौ, काफी बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है ये। इसे उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित किया गया था तथा उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार से इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया है। तो यहाँ पर शेरों की संख्या भी अच्छी खासी है। तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भी प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है।
फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान, जिसे घुघुआ फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं, डिंडोरी में है। यह डिंडोरी में स्थित है। इसका क्षेत्रफल काफी छोटा है, यह सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश का, 0.270 वर्ग किलोमीटर है। वैसे तो यह मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, किंतु यह एशिया का सबसे बड़ा तथा दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा फॉसिल पार्क है। आप कह सकते हैं कि यह सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, लेकिन यदि सिर्फ फॉसिल पार्क्स की बात हो तो यह एशिया का सबसे बड़ा है और दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा फॉसिल पार्क है। यहाँ पर भूतल जीवाश्म रखे जाते हैं। इसे 1968 में स्थापित किया गया था, काफी पुराना है ये, 1968 में स्थापित किया गया। संजय राष्ट्रीय उद्यान, जिसका एक बहुत बड़ा भाग छत्तीसगढ़ में चला गया है, इसका अधिकांश भाग अब छत्तीसगढ़ में चला गया है। मध्य प्रदेश में यह सीधी तथा सिंगरौली जिले में है। इसका क्षेत्रफल चार सौ छियासठ पॉइंट सिक्स फाइव सेवन किलोमीटर वर्ग किलोमीटर है और ये तो वो क्षेत्रफल है जो मध्य प्रदेश में है। इसका क्षेत्रफल 1400 वर्ग किलोमीटर से भी ज़्यादा था, लेकिन अब मैक्सिमम पार्ट इसका छत्तीसगढ़ में चला गया है, तो मध्य प्रदेश में अब इसका सिर्फ चार सौ छियासठ पॉइंट छः पाँच सात वर्ग किलोमीटर है। इसकी स्थापना 1981 में हुई थी और 2008 में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में भी शामिल किया गया है। डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान धार में स्थित है। यहाँ पर डायनासोर के अंडे मिले थे और तभी से खोजबीन की गई थी, तो उसके बाद यहाँ पर डायनासोर पार्क बनाया जा रहा है। यह धार जिले में बाघ नामक क्षेत्र में स्थित है। इसका क्षेत्रफल 0.870 वर्ग किलोमीटर है, तो ये भी बहुत बड़ा नहीं है। इसकी मंजूरी 2 दिसंबर 2010 को प्रदान की गई थी तथा जुलाई 2013 में आधिकारिक घोषणा की गई थी। यहाँ नेशनल डायनासोर पार्क बनाया जा रहा है जो अभी निर्माणाधीन है। वैज्ञानिकों के अनुसार विश्व में बाघ ही वह क्षेत्र है जहाँ डायनासोर की सभी प्रजातियों के अवशेष मिले हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान बनने जा रहा है डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, जो कि धार में स्थित है। ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान खंडवा में स्थित है। यह खंडवा जिले के ओंकारेश्वर में स्थित है। वर्तमान में यह प्रस्तावित अवस्था में है। इसका क्षेत्रफल जब यह बन जाएगा तो 293.56 वर्ग किलोमीटर होगा। तो ये थे मध्य प्रदेश के 11 राष्ट्रीय उद्यान। इसका हम थोड़ा सा एक नजर मार लेते हैं, एक थोड़ा सा इसका समरी देख लेते हैं। तो कान्हा किसली 1955 में इसकी स्थापना हुई थी। क्षेत्रफल है 939.947 यानी कि 940 वर्ग किलोमीटर के आसपास। तो आप इसे 940 वर्ग किलोमीटर के सभी याद रख सकते हैं। ये मंडला जिले में है और यहाँ पर कौन कौन से प्राणी पाए जाते हैं? बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांबर, कृष्ण मृग और बारहसिंघा। कृष्ण मृग भी यहाँ पर पाया जाता है और यहाँ पर ब्रेडरी जाति का बारहसिंघा पाया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरा है सतपुड़ा टाइगर प्रोजेक्ट, जो कि उन्नीस सौ तिरासी में स्थापना हुई इसकी। 528.729 यानी करीब पाँच सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। यह होशंगाबाद जिले में स्थित है। यहाँ पर बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांबर, हिरण और भालू पाए जाते हैं। संजय राष्ट्रीय उद्यान जो कि प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। देखिए यहाँ पर जो आ रहे हैं पांच के पांच, ये सभी प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हैं। तो कान्हा किसली भी प्रोजेक्ट टाइगर है, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भी प्रोजेक्ट टाइगर है, संजय नेशनल पार्क भी प्रोजेक्ट टाइगर है, पन्ना नेशनल पार्क भी प्रोजेक्ट टाइगर है और बांधवगढ़ भी प्रोजेक्ट टाइगर है। तो संजय नेशनल पार्क 1981 में इसकी स्थापना हुई। चार सौ छियासठ पॉइंट सिक्स फाइव सेवन ये मध्य प्रदेश में इसका इलाका है। यह सीधी सिंगरौली जिले में पड़ता है। यहाँ पर बाघ, तेंदुआ, चीतल, नीलगाय और चिंकारा भी यहाँ पर होता है संजय राष्ट्रीय उद्यान में। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान 1981 में स्थापित हुआ। पाँच सौ बयालीस पॉइंट छः छः दो यानी करीब पाँच सौ तिरालीस वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। यह पन्ना और छतरपुर जिले में है। यहाँ पर बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांभर, हिरण और भालू पाए जाते हैं। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान 1968 में स्थापित हुआ था। चार सौ अड़तालीस पॉइंट आठ चार दो वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। यह उमरिया जिले में है। यहाँ पर सफेद शेर होते हैं। अच्छा, सफेद शेर जो होते हैं वो बांधवगढ़ में रीवा से लाए गए हैं। तो रीवा सफेद शेरों का यदि राष्ट्रीय उद्यान पूछा जाएगा तो वो बांधवगढ़ होगा। और सफेद शेर होते कहाँ पे हैं? बेसिकली रीवा जिले में होते हैं, गोविंदगढ़ रीवा जिले में। तो यहाँ पर सफेद शेर होते हैं, बाघ है, तेंदुआ है, चीतल है और सांभर भी है। माधव राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी। तीन सौ पचहत्तर पॉइंट टू थ्री जीरो वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। शिवपुरी जिले में है। यहाँ पर तेंदुआ, सांभर, चीतल, नीलगाय, चिंकारा वगैरह वगैरह तो होते ही हैं। यहाँ पर जंगली सुअर पाए जाते हैं। प्रवासी पक्षी भी यहाँ पर आते हैं, देश विदेश से पक्षी यहाँ पर आते हैं अपना, अपने सीजन पे। और यहाँ पर मगरमच्छ भी पाए जाते हैं। पेंच जो कि प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है, तो ये छठवां राष्ट्रीय उद्यान हो गया जो कि प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। दो सौ बानवे पॉइंट आठ 4.57 वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। यह सिवनी और छिंदवाड़ा जिले में फैला हुआ है। यहाँ पर बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांभर, गौर भी है। यहाँ पर मुंजक और हिरण भी हैं। तो यहाँ पर गौर भी पाया जाता है पेंच नेशनल पार्क में। वन विहार नेशनल पार्क भोपाल में है। 1979 में इसकी स्थापना हुई थी। यह मात्र 4.452 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है। यहाँ पर लगभग सभी वन्य प्राणी होते हैं। डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान धार में स्थित है। 2010 में इसकी मंजूरी मिली थी। यह अभी पूरी तरह से बना नहीं है। इसका क्षेत्रफल है 0.870। यह इस, ये धार जिले में स्थित है और यहाँ पर डायनासोर जीवाश्म से रिलेटेड ये राष्ट्रीय उद्यान है। फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान 1968 में इसकी स्थापना हुई। 0.270 सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। डिंडोरी जिले में है और यहाँ पर वनस्पति जीवाश्म होते हैं। तो ये 10 जो अभी हम लोगों ने देखे यहाँ से लेके यहाँ तक, ये इनकी क्षेत्रफल के अनुसार बढ़ते घटते क्रम में है। तो सबसे बड़ा कान्हा किस लिए है, सबसे छोटा फॉसिल है। ये लास्ट में ओंकारेश्वर को इसलिए लिखा है क्योंकि ये अभी प्रस्तावित अवस्था में है। तो ये 2004 में इसकी मंजूरी मिली हुई है। करीब दो सौ तिरानवे पॉइंट फाइव सिक्स वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। खंडवा जिले में स्थित है और यहाँ पर वन, मध्य प्रदेश के सभी वन्य प्राणी रखे जाएंगे। अब मध्य प्रदेश के जो सेंचुरीज हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज यानी अभ्यारण्य, उन पर भी एक निगाह डाल लेते हैं हम लोग। खिवनी सेंचुरी, खिवनी अभ्यारण्य, ये देवास में स्थित है। क्षेत्रफल है एक सौ चौंतीस पॉइंट सात सात आठ वर्ग किलोमीटर का। यहाँ पर तेंदुआ, चीतल, सांभर, नील गाय और हिरण होंगे, सॉरी हैं यहाँ पे खिवनी अभ्यारण्य में। नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य, इसका क्षेत्रफल है संतावन दशमलव एक नौ जीरो, ये राजगढ़ में स्थित है। इसमें वन्य प्राणी मोर भी है, इसमें ना नरसिंहगढ़ में मोर पाए जाते हैं। तेंदुआ, चीतल, सांभर, जंगली सुअर और मोर। गांधी सागर अभ्यारण्य मंदसौर और नीमच में है। काफी बड़ा अभ्यारण्य है, तीन सौ अड़सठ पॉइंट छह दो शून्य वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। यहाँ पर तेंदुआ, चीतल, चिंकारा, नीलगाय और जल पक्षी भी यहाँ पर पाए जाते हैं। बोरी अभ्यारण्य होशंगाबाद में स्थित है। चार सौ पचासी पॉइंट सात एक पाँच वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल, बहुत ही बड़ा अभ्यारण्य है।
इसमें शेर, तेंदुआ, सांभल, चीतल, गौर, हिरण, जंगली सुअर मिलते हैं। पचमढ़ी अभ्यारण्य काफी बड़ा है, बोरी से भी बड़ा है, चार सौ इक्यानवे दशमलव छह तीन दो का वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। यह होशंगाबाद जिले में स्थित है। यहाँ पर शेर, तेंदुआ, सांभर, चीतल, गौर, नीलगाय, हिरण, चिंकारा इत्यादि पाए जाते हैं। संजय अभ्यारण्य या इसे डुबरी अभ्यारण्य भी कहते हैं, इसका क्षेत्रफल तीन सौ चौंसठ पॉइंट सिक्स नाइन थ्री है। यह सीधी जिले में है। यहाँ पर शेर, तेंदुआ, चीतल, नीलगाय, सांभर, चिंकारा इत्यादि पाए जाते हैं। यहाँ पर शेर भी मिलते हैं संजय अभ्यारण्य में। रातापानी अभ्यारण्य यह रायसेन और सीहोर दोनों में, दोनों की जमीनों पर है। काफी बड़ा है, आठ सौ पच्चीस पॉइंट नाइन जीरो सेवन वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। यहाँ पर शेर, सांभर, तेंदुआ, चीतल, नीलगाय इत्यादि वन्य प्राणी रहते हैं। सिंघोरी अभ्यारण्य दो सौ इक्यानवे दशमलव नौ एक पाँच वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है, रायसेन जिले में स्थित है। यहाँ पर शेर, सांबर, तेंदुआ, चीतल और नीलगाय मिलते हैं। नौरादेही मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। नौरादेही जो कि सागर, दमोह और नरसिंहपुर, जबकि इसका मैक्सिमम जो एरिया है वो सागर में आता है, तो इसका एक हजार एक सौ चौरानवे दशमलव छह सात दो वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला है। काफी बड़ा, मतलब इतना बड़ा मध्य प्रदेश में कोई राष्ट्रीय उद्यान भी नहीं है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा किसली, जिसका क्षेत्रफल 940 वर्ग किलोमीटर ही है। और नौरादेही अभ्यारण्य का जो क्षेत्रफल है वो एक हजार एक सौ चौरानवे दशमलव छह सात दो वर्ग किलोमीटर है। यहाँ पर शेर, चेंदुआ, तेंदुआ, चीतल, सांभर, नीलगाय, जंगली कुत्ता इत्यादि पाए जाते हैं। पेंच अभ्यारण्य एक सौ अठारह दशमलव चार सात तीन वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। यह सिवनी छिंदवाड़ा में पाया जाता है। यहाँ पर शेर, तेंदुआ, सांभर, चीतल और गौर जैसे वन्य प्राणी मिलते हैं। चंबल अभ्यारण्य 435 वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। मुरैना और भिंड में स्थित है। यहाँ पर घड़ियाल हैं, मगरमच्छ हैं, कछुआ है, ऊदबिलाव है और डॉल्फिन है। यानी बिल्कुल ही डिफरेंट टाइप के वन्य प्राणी यहाँ पर मिलते हैं। एग्जाम में पूछ सकते हैं कि घड़ियाल कहाँ मिलते हैं, तो चंबल अभ्यारण्य में मिलते हैं। ये आपको दो तीन जगह ऐसे हैं जहाँ पे घड़ियाल और मगरमच्छ पाए जाते हैं, जैसे कि केन घड़ियाल अभ्यारण्य, केन का नाम ही ऐसा बोलते हैं, केन घड़ियाल अभ्यारण्य। और सोन में भी, सोन अभ्यारण्य में भी घड़ियाल और मगरमच्छ पाए जाते हैं, चंबल में भी पाए जाते हैं। तो केन घड़ियाल अभ्यारण्य पैंतालीस दशमलव टू जीरो वन वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है, छतरपुर और पन्ना में स्थित है। यहाँ पर घड़ियाल और मगरमच्छ वन्य प्राणी पाए जाते हैं। तो केन जो अभ्यारण्य है वो विशेष रूप से घड़ियाल और मगरमच्छ के लिए था, इसलिए इसको बोलते ही हैं केन घड़ियाल अभ्यारण्य। सोन अभ्यारण्य तिरासी दशमलव छह आठ चार वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है, सीधी शहडोल में स्थित है। यहाँ पर घड़ियाल, मगरमच्छ, कछुआ और प्रवासी पक्षी होते हैं। कूनो पालपुर, कूनो पालपुर बहुत ही इंपॉर्टेंट अभ्यारण्य है, तीन सौ चौवालीस दशमलव छह आठ छह वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है, श्योपुर में स्थित है। यहाँ पर वन्य प्राणी है शेर, तेंदुआ, चीतल, सांभर, नीलगाय और चिंकारा। करेरा अभ्यारण्य बहुत ही इंपॉर्टेंट अभ्यारण्य है, सोन चिड़िया का संरक्षण यहीं पे किया जा रहा है करेरा अभ्यारण्य में। दो सौ दो दशमलव दो एक शून्य वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में ये फैला हुआ है और ये शिवपुरी में स्थित है। ये करेरा के बारे में जितनी जानकारी हो उतनी इकट्ठी कर लीजिएगा, क्योंकि करेरा के बारे में सवाल आने की संभावना काफ़ी हाई रहती है। यहाँ पर सांभल, सांभर, चीतल, नीलगाय और सोन चिड़िया मिलते हैं। घाटी गांव जो कि ग्वालियर में स्थित है, ये भी सोन चिड़िया के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। तो अगर एग्जाम में सवाल आता है कि सोन चिड़िया के लिए कौन-कौन से प्रसिद्ध हैं, तो करेरा और घाटी गांव। घड़ियाल के लिए चंबल, केन और सोन। तो घाटी गांव अभ्यारण्य जो है वो ग्वालियर में स्थित है, पाँच सौ दस दशमलव छह चार शून्य वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। काफी बड़े क्षेत्र में घाटी गांव अभ्यारण्य फैला हुआ है। यहाँ पर <coughs> चिंकारा, सांभर, नीलगाय और सोन चिड़िया मिलते हैं। बगदरा अभ्यारण्य सिंगरौली में स्थित है, चार सौ अठहत्तर क्षेत्र वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है। काफी बड़ा अभ्यारण्य है ये। यहाँ पर तेंदुआ, चीतल, सांबर, नीलगाय जैसे जानवर पाए जाते हैं। फेन अभ्यारण्य मंडला में स्थित है, एक सौ दस दशमलव सात चार शून्य वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में ये फैला हुआ है। यहाँ पर तेंदुआ, शेर, चीतल, सांभर जैसे वन्य प्राणी पाए जाते हैं। पनपथा अभ्यारण्य ये उमरिया में स्थित है। इसका क्षेत्रफल है दो सौ पैंतालीस दशमलव आठ चार दो वर्ग किलोमीटर। यहाँ पर शेर, तेंदुआ, चीतल, सांभर, नीलगाय, चौसिंगा और हिरण पाए जाते हैं। सरदारपुर, जिसे खरमोर अभ्यारण्य भी कहते हैं, ये धार जिले में स्थित है। यहाँ पर चिड़िया और फूलों का संरक्षण किया जाता है। इसका क्षेत्रफल है तीन सौ अड़तालीस दशमलव एक दो एक। सैलाना, सैलाना यहाँ पर, यहाँ पर भी चिड़िया का और फूलों का यहाँ पे संरक्षण होता है। तो इसे खरमोर, खरमोर पक्षी के लिए खास तौर से ये जाना जाता है। ये रतलाम जिले में स्थित है। बारह दशमलव नौ छः पाँच वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है इसका। गंगऊ अभ्यारण्य पन्ना में स्थित है। अठहत्तर दशमलव पाँच तीन छः वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। और इस यहाँ पर वन्य प्राणी जो पाए जाते हैं वह है तेंदुआ, जंगली सुअर, सांभर, चीतल, नीलगाय और चिंकारा। राला मंडल मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है। ये इंदौर में स्थित है। इसका क्षेत्रफल है 2.345 किलोमीटर मात्र। यहाँ पर बाघ भी है, तेंदुआ है, चीतल, सांभर, गौर और भालू भी यहाँ पर पाए जाते हैं। ओरछा अभ्यारण्य टीकमगढ़ में स्थित है। चौवालीस दशमलव नौ एक चार वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। यहाँ पर तेंदुआ, जंगली सुअर, सांभर, चीतल, चिंकारा जैसे वन्य प्राणी पाए जाते हैं। दुर्गावती अभ्यारण्य दमोह में स्थित है। तेईस दशमलव नौ सात तीन वर्ग किलोमीटर का इसका क्षेत्रफल है। यहाँ पर सांभर, नीलगाय, कृष्ण मृग भी यहाँ पे पाए जाते हैं और चीतल। तो कृष्ण मृग के लिए दुर्गावती का जो अभ्यारण्य है वो फेमस भी है। उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट अभ्यारण्य है जो एग्जाम के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, गौ अभ्यारण्य, जहाँ पे गौ उत्पादों का उत्पादन भी होता है, अनुसंधान भी होता है और यहाँ पर गायें पाली जाती हैं। तो विभिन्न नस्लों की गायों गायों को यहाँ पर पाला जाता है और उनका संरक्षण किया जाता है। तो कामधेनु गौ अभ्यारण्य ये आगर मालवा में स्थित है। इसका क्षेत्रफल है चार सौ बहत्तर दशमलव छह तीन शून्य। तो बहुत बड़े क्षेत्र में यह गौ अभ्यारण्य स्थित है आगर मालवा के जिले में, ये कामधेनु गौ अभ्यारण्य। अब उसके बाद 26 तो ये हो गए, बाकी जो पांच प्रस्तावित अभ्यारण्य है वो है कालीभीत जो कि बैतूल में स्थित होगा, सुरमैनिया जो कि खंडवा में है, मानधाता खंडवा में है, कट्ठीवाड़ा अलीराजपुर में है और मयूर अभ्यारण्य जो कि झाबुआ में है। तो मयूर अभ्यारण्य ये सब पूछा जा सकता है एग्जामिनेशन में, क्योंकि अभी जो पटवारी एग्जाम था उसमें मयूर अभ्यारण्य के बारे में पूछा गया था। तो मयूर अभ्यारण्य झाबुआ में स्थित है, कालीभीत बैतूल में, सुरमैनिया खंडवा में, मानधाता भी खंडवा में और कट्ठीवाड़ा अलीराजपुर में। तो ये हो गए 11 राष्ट्रीय उद्यान और 31 अभ्यारण्य। अब कुछ महत्वपूर्ण तथ्य भी देख लेते हैं हम लोग। मध्य प्रदेश की 25वीं वर्षगांठ पर 1 नवंबर 1981 को हिरण जाति के बारहसिंघा को राजकीय पशु तथा दूजराज यानी शाहे बुलबुल, जिसे इंग्लिश में पैराडाइज फ्लाई कैचर कहते हैं, इसको राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया। 1 नवंबर 1981 को बारहसिंघा को राजकीय पशु बनाया गया और दूधराज को राजकीय पक्षी बनाया गया। मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष बरगद का पेड़ है। अब एक इंपॉर्टेंट बात, विश्व में प्रोजेक्ट टाइगर के विश्व में प्रोजेक्ट टाइगर के जन्मदाता गैनी मैनफोर्ड हैं और भारत में प्रोजेक्ट टाइगर के जन्मदाता कैलाश सांखिल्य हैं। एग्जाम के हिसाब से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर के जन्मदाता कैलाश सांखिल्य हैं। और भारत में 1973 में जो पहला नेशनल पार्क जिसे प्रोजेक्ट टाइगर बनाया गया वो था कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। माधव राष्ट्रीय उद्यान से एन एच थ्री यानी राष्ट्रीय राजमार्ग निकलता है। एन एच थ्री राष्ट्रीय राजमार्ग आगरा मुंबई। इसी उद्यान में जॉर्ज कैसल का बंगला है। माधव राष्ट्रीय उद्यान में सांख्य सागर झील है जहां पे मगरमच्छ पाए जाते हैं। लगभग 80 प्रकार के प्रवासी पक्षी यहाँ पर आते हैं। माधव राष्ट्रीय उद्यान में जैसे हमने अभी थोड़ी देर पहले भी डिस्कस किया कि यहाँ पर देश विदेश से बहुत सारे पक्षी आते हैं अपने सीजन पे और उसके बाद चले जाते हैं। कान्हा कान्हा किस लिए मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। बारहसिंघा की विशेष कान्हा किसली मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। बारहसिंघा की विशेष ब्रेडरी जाति सिर्फ कान्हा किसली में पाई जाती है। हालो घाटी तथा बंजर घाटी कान्हा किसली में स्थित हैं। यहाँ वन्य प्राणी संरक्षण के लिए प्रशिक्षण की भी सुविधा है। तो कान्हा किसली में बारहसिंघा की ब्रेडरी जाति पाई जाती है। हालो घाटी और बंजर घाटी यहीं पे स्थित है। फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान डिंडोरी में है और यह सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, जैसा कि हमने इससे पहले भी डिस्कस किया। इसका क्षेत्रफल मात्र 0.27 वर्ग किलोमीटर है। इसमें जीवाश्म पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में घड़ियाल संरक्षण का कार्य केन घड़ियाल अभ्यारण्य में किया जाता है। राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य मुरैना में और सोन घड़ियाल अभ्यारण्य सीधी शहडोल में भी किया जाता है। तो घड़ियाल से संबंधित तीन अभ्यारण्य हो गए, एक तो हो गया केन, दूसरा हो गया चंबल और तीसरा हो गया सोन। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य नौरदेही है, जो कि सागर में स्थित है, जिसका सबसे ज्यादा क्षेत्रफल सागर में स्थित है। एवं सबसे छोटा अभ्यारण्य राला मंडल है, जो कि इंदौर में स्थित है। मध्य प्रदेश में घाटी गांव तथा करेरा अभ्यारण्य में सोन चिड़िया का संरक्षण होता है। ठीक है ना, ये घाटी गांव, घाटी गांव अभ्यारण्य और करेरा अभ्यारण्य, ये दोनों में सोन चिड़िया का संरक्षण किया जाता है। सोन चिड़िया को ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी कहा जाता है। सरदारपुर अभ्यारण्य तथा सैलाना अभ्यारण्य खरमोर पक्षी के लिए विख्यात हैं। सरदारपुर अभ्यारण्य और सैलाना, सरदारपुर और सैलाना। मध्य प्रदेश का प्रथम बायो रिजर्व कान्हा में स्थापित किया गया था, कान्हा किसली में स्थापित किया गया था। सबसे नया बारो, बायो रिजर्व जो है वो राला मंडल इंदौर है। मध्य प्रदेश में पंचवन योजना 1976 में शुरू की गई थी। इसका उद्देश्य था सामाजिक वानिकी को बढ़ावा देना, यानी सोशल फॉरेस्ट्री को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य था। मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यानों में सर्वाधिक पाया जाने वाला पशु है चीतल, ये याद रखिएगा। संजय अभ्यारण्य का पुराना नाम डुबरी अभ्यारण्य है, अब संजय अभ्यारण्य कहा जाता है। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। और आम उत्पादन की संभावनाओं को देखते हुए जबलपुर को आम जिला घोषित किया गया है और आंवला उत्पादन की संभावनाओं को देखते हुए पन्ना को आव-, आंवला जिला घोषित किया गया। तो जबलपुर, जबलपुर जो है वो आम जिला बन गया, पन्ना जो है वो आंवला जिला बन गया। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान 32 पहाड़ियों से घिरा है। इसी राष्ट्रीय उद्यान में सफेद शेर पाए जाते हैं। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सफेद शेर कहाँ पाए जाते हैं तो आंसर होगा उसका बांधवगढ़।
पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में रेप्टाइल पार्क है, ये मैंने पहले भी याद रखने को कहा था, इसको बिल्कुल याद रखिएगा कि पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में रेप्टाइल पार्क है, यहाँ पर सांप और अन्य रेंगने वाले जंतु पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में राज्य वन जीव संरक्षण अधिनियम 1974 में बनाया गया था। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में कृष्ण मृग बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। तो कृष्ण मृग के लिए, काले हिरण के लिए जो फेमस राष्ट्रीय उद्यान है वो सतपुड़ा ही है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में है। इसके समीप ही इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भी बनाया गया है। मध्य प्रदेश में प्रोजेक्ट टाइगर का आरंभ 1974 में कान्हा किसली से किया गया था। शुरुआत जो थी वो कान्हा किसली से थी 1974 में। विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य, ये सिर्फ भारत का ही नहीं, मध्य प्रदेश का नहीं, विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य कामधेनु गौ अभ्यारण्य आगर मालवा में स्थापित किया गया है। प्रदेश में छह राष्ट्रीय उद्यान हैं जिन्हें प्रोजेक्ट टाइगर बनाया गया है। ये कौन कौन से हैं? कान्हा किसली, पेंच, पन्ना, बांधवगढ़, सतपुड़ा और संजय राष्ट्रीय उद्यान। रातापानी अभ्यारण्य जो कि रायसेन और सीहोर के क्षेत्र में है, इसके, इसको भी प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल कर लिया गया है। हालांकि ये राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा इसे अभी नहीं मिला है। पश्चिम बंगाल के बाद सबसे ज्यादा शेर मध्य प्रदेश में ही पाए जाते हैं, इसलिए मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान को अब इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है। तो ये था राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में मध्य प्रदेश के और मध्य प्रदेश के वाइल्ड लाइफ sanctuaries के बारे में, यानी अभ्यारण्य के बारे में। अगले वीडियो में हम लोग किसी और जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।